आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ आईपी हाइडर एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइज़ अगर आप भी जानना चाहते हो ये एप्लीकेशन है क्या और इस एप्लीकेशन को हम अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइज़ सबसे पहले इसके लिए करना क्या होगा, प्ले स्टोर के अंदर आना है और प्ले स्टोर में आने के बाद इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लीजिए। और डाउनलोड करने के बाद इस एप्लीकेशन के बारे में और भी जानकारी चाहिए तो यहाँ पर इसकी पूरी डिटेल आपको मिल जाएगी। अबाउट this app का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करके इसकी जानकारी ले सकते हैं। इसके रिव्यूज़ रेटेड वगैरह अगर आपको चेक करना है तो वो भी यहाँ पर कंप्लीटली यहाँ पर लिखा हुआ आपको देखने को मिल जाएगा। अब कैसे एप्लीकेशन को यूज़ करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो हम अपने फ़ोन में इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। अब जैसे इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद सबसे पहले तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, सर्वर चूज़ करना होगा। तो उसके लिए ऑटो चूज़ वाला ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पर जो भी सर्वर आपको कनेक्ट करना है उसके ऊपर क्लिक करके उसको आप जो है सेलेक्ट कर लीजिए। ठीक है, हम इस सर्वर को सेलेक्ट करते हैं, सर्वर सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हम अलाउ ओके पे क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर क्या होगा कि सर्वर सेलेक्ट हो जाएगा और यहाँ पर जो है कनेक्टिंग स्टार्ट हो जाएगी। अब गाइस यहाँ पर हम थोड़ा सा वेट करेंगे कुछ ही सेकंड का और यहाँ पर सक्सेसफुली हमारे फ़ोन में हम जो भी सर्वर सेलेक्ट करते हैं वो सक्सेसफुली जो है कनेक्ट हो जाएगा। ठीक है, देखते हो कनेक्टेड लिखा हुआ भी देखने को मिल रहा है, डाउनलोडिंग अपलोडिंग स्पीड देखने को मिल रही है, टाइमर वगैरह सब कुछ देखने को मिलेगा, सर्वर नेम वगैरह सब कुछ कंप्लीट यहाँ पर हो जाएगा। ठीक है, तो इसी प्रकार से जो भी सर्वर आपको कनेक्ट करना वो ईजिली यहाँ पर आप अपने फ़ोन में कनेक्ट कर पाएंगे। थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे तो उसकी पूरी सेटिंग्स यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। यूज़ करने के बाद अगर आप फिर से अपने फ़ोन से इसे डिस्कनेक्ट करना चाहते हो तो कैसे करेंगे, तो यहाँ पर जो डिस्कनेक्ट वाला ऑप्शन मिलेगा इसके ऊपर क्लिक कीजिए और उसके बाद यहाँ पर डिस्कनेक्ट पे क्लिक कीजिए और सक्सेसफुली आपके फ़ोन से जो है डिस्कनेक्ट हो जाएगा। तो इस तरह से गाइज आप अपने फ़ोन में इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं।